तो आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को कोबरा का थोड़ा एडवांस टॉपिक पढ़ाऊँगा, जिसके अंदर हम कुछ flags जो हैं वो इंक्लूड करेंगे, ठीक है। एंड मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि जैसे हमने लास्ट वीडियो के अंदर देखा था कि जैसे मैंने गो कमांड चलाया तो उसके अंदर एक डॉक्यूमेंट खुल के आ गया कि आप ये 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 जो कमांड्स हैं वो चला सकते हैं। तो वो भी बताऊंगा कि आप खुद की कस्टम बाइनरी के अंदर वो चीज़ें कैसे कर सकते हो, कैसे अचीव कर सकते हो। तो चलिए बढ़ते हैं। तो बस आपको एक ही काम करना, आपको ये वीडियो पूरा देखना ताकि आप लोगों की उसके साथ बेटर अंडरस्टैंडिंग और जा कह सकते हो बढ़िया वाली अंडरस्टैंडिंग जो है वो हो जाए, ठीक है जी। तो अभी चलते हैं। तो पहले यहाँ पे हम लिख देते हैं, एक वेरिएबल बना लेते हैं, जैसे कि हम इसको पहले थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे कि एक, एक फ्लैग के साथ हम एक मैसेज लें, ठीक है जी। तो यहाँ पे लिख देते हैं मैसेज एंड ये किस टाइप करेगा, स्ट्रिंग टाइप करेगा। एंड यहाँ पे जो रन वाला आ, हम कह सकते हैं वेरिएबल है उसको हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे कि लाइक इसमें अगर, अगर मेरा मैसेज आ रहा है, ठीक है, message not equal to null, मतलब अगर वो एम्प्टी नहीं है तो वो क्या हो, तो मेरा यहाँ पे प्रिंट हो, प्रिंट एल एन ग्रीटिंग्स वो मैसेज, ठीक है। अदरवाइज क्या है, एल्स केस में मैं वही सेम चीज़ लिखूंगा, F M T dot print L N hello there is no message. तो ये हो गया। तो अभी क्या है, अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्सप्लेन करूं तो अभी क्या किया है मैंने, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है मैसेज, जिसको हमने रन के अंदर चेक किया है कि अगर मैसेज आ रहा होगा तो हम मैसेज को प्रिंट कराएंगे, ठीक है। अदरवाइज क्या है कि एल्स केस चलेगा जो कि बता रहा होगा कि hello there is no message, मतलब कोई मैसेज नहीं आया है। तो अब ये मैसेज फिल कैसे होगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पे आता है। तो हम इस मैसेज को फ्लैग के ज़रिए जो है वो फिल करेंगे। अब flags क्या होते हैं, जैसे अगर आपने देखा हो, मैं आपको अगर एक एग्जांपल दूं, जैसे आप लोग करते हो, अगर मैं बताऊं गो माइनस यू, तो अगर गो गेट की कमांड अगर मैं बताऊं गो गेट माइनस यू, अगर माइनस यू क्या है यहाँ पे, ये एक फ्लैग है। ये क्या है, एक फ्लैग है। जब भी आप एनपीएम के अंदर कोई भी पैकेज इंस्टॉल करते हो, लाइक एनपीएम इंस्टॉल लिखते हो, ठीक है, अगर यहाँ पे माइनस वाई लिखते हो तो ये इसका मतलब क्या है, ये माइनस वाई क्या है, एक फ्लैग है, ये किसी चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो वो मैं अभी आप लोगों को बताऊंगा कि आपने कैसे इस चीज़ को बना सकते हो खुद से, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या है, इनिट फंक्शन एक डिक्लेयर करना पड़ेगा, फंक इनिट एंड यहाँ पे हम वो चीज़ लिखेंगे जिसके अंदर वो फ्लैग से जो वैल्यू आ रही होगी, हम उसको मैसेज के साथ बाइंड करेंगे, ठीक है जी? तो हमने ये वाला जो वेरिएबल अभी डिक्लेयर किया था, इसको हम यूज़ करेंगे थोड़ा सा यहाँ पे। डॉट परसिस्ट परसिस्ट फ्लैग तो ये रहा। हमने एक यहाँ पे इसका रूट कमांड का एक मेथड जो है वो यूज़ किया है। परसिस्ट फ्लैग के बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे? एक और मतलब जो फ्लैग है वो यूज़ करेंगे। स्ट्रिंग वेर तो इसके अंदर क्या कुछ जाएगा? पहले तो हमारा स्ट्रिंग वेयर पी के अंदर जाएगा, जो वेरिएबल आपने जिसके साथ रिज़ल्ट बाइंड करवाना है वो। यहाँ पे नेम क्या रहने वाला है? शॉर्ट हैंड स्ट्रिंग जो है वो क्या रहने वाला है? वैल्यू क्या रहेगी एंड उसका यूजेस क्या रहेगा? अगर आप लोगों को ये समझ नहीं आया तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों को अभी लिखने के बाद समझा देता हूँ। यहाँ पे जिसके साथ हमारा मैसेज बाइंड होगा तो यहाँ पे किसके साथ बाइंड होगा? मैसेज के साथ। तो ये एक पॉइंटर के मतलब ये एक पॉइंटर कंज्यूम करता था तो इसलिए हमने इसका रेफरेंस पास कर दिया। तो अब इसके अंदर किसके अंदर वैल्यू आएगी? मैसेज के अंदर वैल्यू आएगी। एंड उसका शॉर्ट हैंड मेथड क्या रहेगा? एम वैल्यू क्या आएगी? अभी हम वो डायनामिक रखेंगे। तो यहाँ पे हम इसको एक डिस्क्रिप्शन दे देते हैं शॉर्ट कि क्या? प्लीज़ पास वैलिड मैसेज अगर मैं आप लोगों को ऐसे करके दिखाऊँ तो हमने क्या कुछ दिया है अभी इसके अंदर? स्ट्रिंग वेयर पी क्या है? स्ट्रिंग वेयर पी जो है is like string var but accepts short hand letters that can be used after single dash ठीक है? मतलब इसके अंदर क्या है? आप अपना जो फ़र्स्ट पैरामीटर है उसके अंदर आपको वेरिएबल पास करना है, जिसके अंदर आप इसका एंड रिज़ल्ट जो है वो बाइंड करना चाहते हैं। सबसे पहली बात। दूसरी, और दूसरा क्या है? नेम जिसके ज़रिए आप पास करवाना चाहते हैं। तीसरा क्या है? शॉर्ट हैंड मेथड मान लो कि आप लोग नेम नहीं यूज़ करना चाहते, आप शॉर्ट हैंड मेथड से प्रोसीड करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे दे सकते हो। वैल्यू क्या है? जो भी आप वैल्यूज नेम के अंदर या शॉर्ट हैंड मेथड के अंदर असाइन करवाओगे स्पेस देने के बाद तो वो यहाँ पे आ जाएगी। अगर आप बाय डिफ़ॉल्ट कुछ रखना चाहते हो तो वो आपकी इच्छा है, आप डायनामिक कमांड से भी दे सकते हो, ठीक है? अब यूजेज क्या है, ये क्या होता है, एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन होता है। अभी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ वहाँ पे। तो अभी इसको क्या करते हैं, रन करते हैं। तो पहले क्या करते हैं, हम इसको बिल्ड कर लेते हैं। बिल्ड हो गया। अब यहाँ पे इसका बाइनरी को पहले देखते हैं क्या आएगा।
C L I first application तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा? माइनस माइनस हेल्प तो जैसे ही मैंने ये चीज़ की, अभी मैच करते हैं जो चीज़ें हमने लिखी हुई थी। हम ऐसे ही करते हैं, गो का भी अगर हेल्प चाहिए होता तो हम ऐसे ही हेल्प मांगते हैं। तो यहाँ पे यूज़ लिखा हुआ है, Go is a tool for managing Go source code. तो यहीं पे है यूजेज उसका, क्या लिखा हुआ है? Go is a tool for managing Go source code, जो हमने लिखा वही है, राइट। तो उसका शॉर्ट डिस्क्रिप्शन क्या है? Hello world C L I application. तो हमने यहाँ पे भी वही चीज़ यहाँ पे प्रिंट हो चुकी है। तो उसके बाद क्या है, यहाँ पे flags. तो आ, अगर मैं हेल्प फ्लैग की बात करूँ तो वो बाय डिफ़ॉल्ट यही रहता है। अब बारी आती है कस्टम flags की, जो हमने यहाँ पे दिया था, क्या आप यहाँ पे वही देख पा रहे हो, राइट। एंड जो शॉर्ट हैंड फ्लैग दिया था, क्या था? शॉर्ट हैंड फ्लैग, तो यहाँ पे वही दिख रहा है। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हमने क्या लिखी थी, please pass a valid message, तो यहाँ पे वही दिख रहा है, ठीक है जी। अब यहाँ पे ये किस टाइप का चीज़ें लेगा, स्ट्रिंग टाइप की। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हो कि इसको किसी और तरीके से मॉडिफाई करके दोबारा से रिफ्लेक्ट करके दिखाओ तो वो भी दिखा देता हूँ। लाइक यहाँ पे मैं इसको एडिट करके मैसेज लिख देता हूँ एंड इसको इन शॉर्ट लिख देता हूँ मैसेज। तो इसमें डिस्क्रिप्शन में पी कैपिटल कर देते हैं। तो अभी अगर मैं इसको दोबारा से बिल्ड करूँ एंड दोबारा से हेल्प मांगूँ, more than sky cat, okay. तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि जो मैसेज है वो आपका आ, आ, सिंगल वर्ड रहेगा, ठीक है। आप उसमें मल्टीपल जो है वो चीज़ें नहीं लिख सकते, तो हम इसको सिंपल सिंपल सिंगल वर्ड ही लेके चलेंगे, ठीक है। तो दोबारा से बिल्ड करेंगे तो इसके अंदर अब जैसे ही हमने हेल्प किया तो उसके बाद क्या है हमारे पास, ये तो मैं इसके अंदर तो मैंने कुछ चेंज किया ही नहीं, जो ये वाली चीज़ है इसके अंदर तो हमने कुछ चेंज किया नहीं, राइट। तो अभी क्या है, हम flags के अंदर चेक करेंगे जो हमने चीज़ें चेंज किया। माइनस एम तो एज इट इज़ है। अब मैंने मैसेज लिखा था तो वो मैसेज आ चुका है एज इट इज़. प्लीज़ का पी कैपिटल किया था तो वो भी यहाँ पे कैपिटल रिफ्लेक्ट हो चुका है। अभी बारी आती है कि हम फ्लैग कैसे पास करें। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ नहीं लिखता हूँ तो आप देख सकते हो मैंने अगर यहाँ पे कोई फ्लैग नहीं पास किया, कोई फ्लैग के अंदर मैसेज नहीं पास किया, तो यहाँ पे क्या आया, hello there is no message, ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ पे शॉर्ट हैंड मेथड से पहले जो है मैसेज पास करते हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ आपने मतलब ध्यान रखना है, यहाँ पे शॉर्ट हैंड मेथड के साथ एक ही माइनस लगता है एंड जब आप फुल नेम के साथ कर रहे हो तो डबल माइनस लगता है, ठीक है। तो अभी हम एक माइनस लेके चल रहे हैं, there is a मैसेज। तो इसने क्या किया, अब यहाँ पे एक चीज़ गौर करने वाली है, वो क्या है कि यहाँ पे मैंने माइनस एम के साथ देयर इज़ आ मैसेज, मतलब मैंने पूरा मैसेज टाइप किया, बट इसने देयर प्रिंट करवा दिया। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये पूरा जो था वो एक स्ट्रिंग में नहीं था, मतलब एक सिंगल स्ट्रिंग नहीं था। ये इसने क्या किया, स्पेस को मल्टीपल स्ट्रिंग से स्प्लिट कर दिया। तो इज़ आ सेपरेट स्ट्रिंग है, ए क्या है, एक सेपरेट स्ट्रिंग है, मैसेज क्या थी इसके लिए सेपरेट स्ट्रिंग थी। तो अभी मैंने क्या किया, डबल कोट से उनको सिंगल स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दिया। तो अभी क्या देख सकते हो आप, देयर इज़ अ मैसेज. तो उसने अभी यहाँ पे वही चीज़ प्रिंट की जो आपने पास की थी। तो अभी इसको सेम ट्राई करते हैं डबल माइनस के साथ मैसेज के साथ। तो अगर मैंने मैसेज के साथ भी इसको पास किया तो भी यहाँ पे क्या आ गया, सेम आ गया। आशा करता हूँ आप लोगों को जो ये flags के रिगार्डिंग अंडरस्टैंडिंग है वो आ गई होगी। अगर फिर भी आप लोगों का कोई भी डाउट हो तो कोई बात नहीं, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। मैं आप लोगों की ज़रूर हेल्प करूँगा, कमेंट्स के लिए जो रिप्लाई है वो डेफिनेटली दूंगा दूंगा। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें अगर अच्छी लगी हो, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दें। Thank you for watching guys, जय श्री राम।